तो थोड़े camera के features हम यहां पर देख लेते हैं सबसे पहले लेते हैं यहां पर fun mode है तो चलिए यहां पर fun mode में जाकर देखें तो इसको continue कर लेते हैं network setting मतलब इसको थोड़ा net चाहिए तो उसके यहां पर आप wide angle में भी ले सकते हैं और आप 30x zoom तक भी ले सकते हैं fun mode में तो च यह रहा single take mode तो चलिए आप single take भी ले सकते हैं उसके लाव यहां पर हम देखें फोटो फोटो पर क्लिक करने के बाद यहां पर आप सबसे पहले चीज तो 30x zoom तक आप photo क्लिक कर सकते हैं बहुत यह बहुत यह feature होगा मतलब और उसके अलावा wide angle में भी ले सकते हैं मतलब यह तो चलिए उसके लाव यहां पर हम देखें और features की बात करते हैं तो यहां पर आपको इतनी filters मिल जाते हैं फिल्टर की capacity को कम जाता है भी कर सकते हैं यहां पर प्लस करके और download भी कर सकते हैं अभी फिलालिस में नेट नहीं है आप कर सकते हैं download उसके लाव यहां पर और प्लस कर रहें size कैसा आना चाहिए किस size में photo click होना चाहिए वह आप यहां पर कर सकते हैं अपने photo का size तो चलिए यहां रहा size अपने हिसाब से आप size select कर लेना फूल आना चाहिए फूल जैसा आपको अच्छा लेगे वह आप यहां पर select कर लेना photo का size उसके लाव यहां पर ठीक बाज़ों दिख रहा है टाइमर है यहां पर पांस सेकंड है और दो सेकंड है दस सेकंड है आप यहां पर पांस सेकंड करते हैं वक्त हैं direct click हो जाएगी मतलब click नहीं on हो जाएगी और भी आपको रोशनी देने के लिए भैतिन फोटो के लिए उसके लाव यहां पर और दिखर आपको setting पर क्लिक करने के बाद और हम देखें और features की बारे में बात करने के लिए और यहां पर है swipe shooter button 2 आपर आप टेक ए इसको इसी को on रहने देना है बस आपको इसको कुछ नहीं करना है उसके लाव और निचाना है निचाने के बाद इस पर आपको क्लिक करना है आप पर इसको on कर लेना है और ब्याक आने के बाद और हमें आपर देखें के लाव और हमें आना है नीचे आपर high videos को इसको भी on कर लेना है उस उसके लाइंब आपर शिटिंग में तडस है यहां पर आपको दिख रहा है प्रेस वेलूम की स्टु मिस्टोब इस पर आपको क्लिक लेना है। जूम होना चाहिए मतलब आप केमरा ओपन करके वेलूम बटन पर क्लिक करेंगे तो फोटो किलिक होना चाहिए या जूम होना चाहिए या।-, कम ज्यादा होना चाहिए, वो यहां पर आप कर सकते हैं। अगर मैं कहूंता आपको के और यज Haug, और पलब और हुट-कर चाहिए अगर मैं को थी और यहां पर ध्लीक हो जाएगा। और आते हैं बैक बैक आगर और बात करते हैं अपर setting to keep आपके पर क्लिक लेना है camera mode पर क्लिक करना है, selfie angle इसको भी on कर लेना, filters को on कर लेना एक step बैक करते हैं और आपका है आपकर देखता है watermark watermark यहां पर shoot with my galaxy a72 है यहां पर अपना नाम भी आप डाल सकते हैं जो नाम आप यहां पर डालेंगे वह नाम फोटो में क्लिक हो जाएगा तो यहां पर जैसे आपको चलेगे यहां पर वह नाम आप डाल सकते हैं डालेंगे तो वही नाम आपका बता देगा तो चलिए मेरे चनल का नाम मैं यहां पर डाल रहा हूं तो फोटो क्लिक करने के बा recording कर सकते हैं और आप 12X तक Zoom कर सकते हैं उसके अलब हैं हम पर कुछ filters मिलेंगे वीडियो के लिए भी आप देखे नहीं रहे एल्टर्स के लिए जाते हैं अर्म कर सकते हैं तो चलिए और मैं फील्टर प्लय आप कहे नहीं लाते हैं मिलते हैं और देखतीं है यहां पर कर लिए आप स्मार्पोन यहां पर कर लिए oke क्लिक लिए on super steady mode b Vin अन कर सेथे जादा हिले हिलाउंड़ तो यहां ज्यादा शेक नहीं होगा लिए मृत को ऊंकर करेंगे तो यह है थीअ वीडियो रिकॉर्ड हो जागा यहां पर मोर में हम आएंगे मोर में आगर और देखें एयार डूडल मिलता है यह रहा एयार डूडल डूडल सेल्फी है तो यह रहा एयार डूडल आप यहां पर फीचर बहुत सारी मिलते हैं स्टीकर वगरा वगरा आप यहां पर भाहतरीन मिलते हैं तो यहां से इसको कर सकते हैं यह एक सेलेट करके बता रहा हूं इस तरह से आप यहां पर बहुत सारी फीचर्स आपको यहां पर मिल जाते हैं वह आप यहां पर सब कुछ आप कर सकते हैं इसी स्माटफोन में तो चलिए और आप कर लेना आपको तुम्हां बस सेटिंग बता रहा हूं थोड़ा-थोड़ा यूज करके बता दिया उसके लिए आप फूर्ड प्रो वीडियो है और सूपर स्लो मोशन वीडियो है वगरा-वगरा आपको इतनी फीचर्स हैं आप पर मिल जाते हैं इसी सामसिंग गैलक्सी एस स्माटफोन में क्यामरा के फीचर्स तो चलिए बात करते हैं 55 फीचर की तो क्या करेंगे हम जाएंगे सेटिंग में